हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे। मैं हूं आपका दोस्त sajid alvi. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको collar wali kurti की प्रॉपरली कटिंग करना बताने वाले हैं। किस प्रकार से आप अपने हर एक साइज़ के लिए कैसे आप बहुत ही ईजिली एक collar wali kurti cutting कर सकते हैं। और इसकी नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम आपको इस kurti के अंदर एक बहुत ही सुंदर सा फ्रिल वाला डिज़ाइन बनाना बताएंगे। वो क्या, वो हमारा नेक्स्ट वीडियो में होगा और बाद में हम इस, इस वीडियो का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे। तो चलिए हम आपको कटिंग करके बताते हैं। तो कटिंग करने के लिए हमारे पास यहाँ पे सिंपल एक प्लेन कपड़ा है। तो जिस तरीके से आप हमेशा अपने किसी भी नॉर्मल kurti cutting करने के लिए जैसे आप, आप अपने फ्रंट और बैक को अपने काउंटर बिछाते हैं, हम इसको बिछा लेते हैं। उसके बाद हम आपको इसकी कटिंग करके दिखाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमने अपनी kurti cutting करने के लिए जैसे हम अपनी हमेशा नॉर्मली फ्रंट और बैक के लिए दोनों पीस रखते हैं। देखिए ये हमारा बैक पार्ट है जो हमने फोल्ड करके यहाँ पे ऐसा रखा हुआ है और ये हमारा ये इस तरीके से फ्रंट पार्ट है, ठीक है ना। जिस तरीके से आप नॉर्मली अपनी किसी भी kurti cutting करने के लिए अपनी साइज़ के लिए यहाँ पर एक कपड़े को बिछाते हैं, ऐसे हमने इसको बिछा लिया है। चाहे आपकी कोई collar wali kurti हो, चाहे कोई आपकी बिना collar wali kurti हो, सबको बिछाने का तरीका यही होता है। बस इसमें जो कुछ चेंज होते हैं वो इसमें थोड़ा ऊपर होते हैं कि शोल्डर में कितना कन-, शोल्डर कितना छोटा बड़ा करना चाहिए, नहीं तो collar wali kurti और बिना collar wali kurti की कटिंग सेम ही होती है। अगर आपको एक, एक नॉर्मल kurti cutting करना आता है तो आप इसको बहुत ही आसानी से सीख सकते हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, अब आपको किसी भी collar wali kurti cutting करने के लिए पहले तो आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ ऐसे एक मार्क लगाना पड़ेगा। थोड़ा कपड़ा ऊपर छोड़ देंगे, करीब करीब एक इंच ऐसे निशान लगाएंगे। ऐसे निशान लगाने के बाद फिर आपको अपने इंची टेप को लेना है और इंची टेप को हम यहाँ पर ऊपर इस मार्क पर ऐसे रख देंगे। ऐसे रखने के बाद में अब आपको यहाँ पर कुछ मार्किंग करनी है, जैसे कि ऊपर से लेकर नीचे की तरफ सात इंच पर हम यहाँ पर निशान लगाएंगे। मैं आपको इसमें, इसमें एक बात बता देता हूँ कि आपका साइज़ चाहे जो भी हो, छोटा साइज़ है चाहे बड़ा साइज़ है, आप हमारे तरीके से अगर कटिंग करेंगे और इस वीडियो को अच्छे से देखेंगे तो आपको अपने किसी भी साइज़ में कटिंग करने में कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। देखिए पहले हमने एक निशान यहाँ पे लगाया, फिर ऊपर से नीचे की तरफ सात इंच में निशान यहाँ पे लगा दिया है। यहाँ पे हमारा ब्रेस्ट हमारा आर्महोल आएगा। फिर इसके बाद में और नीचे ऊपर से नीचे की तरफ साढ़े चौदह इंच पर, फोर्टीन पॉइंट हाफ इंच पर हम यहाँ पर निशान लगा देंगे। यहाँ पे हमारी कमर यानी, यानी कि वेस्ट आएगी। फिर इसके बाद साढ़े बीस या इक्कीस इंच पर निशान लगा देंगे। यहाँ पे हमारा हिप आएगा, हिप या फिर जिसको हम यहाँ पे साइड में चाक आता है, यहाँ पे हमारा वो आ जाएगा। इसके बाद में जो आपका आखिरी निशान लगता है वो होता है आपकी लंबाई का। जो भी आपको लंबाई रखनी है, चाहे वो, अ, सैंतीस इंच हो, अड़तीस इंच हो, मतलब जो भी आपकी चॉइस है, जितनी भी लंबाई आपको करनी है अपनी, अ, सूट की या कमीज़ की, आपको यहाँ पे इस प्रकार से निशान लगा देना है। लेकिन ध्यान आपको यहाँ पे ये रखना है कि जो भी लंबाई है आपकी उसमें आपको हाफ इंच प्लस करके निशान लगाना है। मतलब कि अगर आपकी लंबाई मान लेते हैं साढ़े सैंतीस इंच है, thirty seven point half inch है, तो आपको आधे इंच एक्स्ट्रा अड़तीस इंच पर निशान लगाना है, ठीक है। मतलब हर साइज़ में आपको ऐसे ही करना है। अब इन सभी मार्कों को हम यहाँ पर ऐसे करके सीधा कर देते हैं।
ये हमारा आर्म होल और ब्रेस्ट का निशान, ये हमारी कमर का निशान, यहाँ पे हमारी हिप आएगी या फिर जिसको हम चाक बोल सकते हैं, यहाँ पे चाक आएंगे साइड में, और ये हमारी kurti की प्रॉपरली लंबाई है। देखिए अब देखिए यहाँ पे हमने जितने निशान लगाए ये हमारे simple kurti की तरह निशान है, मतलब चाहे collar wali kurti हो चाहे बिना collar wali kurti हो, सब निशान ऐसे लगते हैं। बस इसमें फ़र्क सिर्फ इतना होगा कि एक बिना collar wali kurti में आपके जो शोल्डर होते हैं थोड़े छोटे हो जाते हैं और एक, एक collar wali kurti में जो आपका शोल्डर होता है थोड़ा बड़ा हो जाता है, इतना फ़र्क होता है। बाकी सब जो नीचे का जो छाती है, कमर है, हिप है, लंबाई है, वो सब एक नॉर्मल कपड़े की तरह होती है। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसमें क्या चेंज है, क्या कैसे आप इसकी कटिंग कर सकते हैं वो हम आपको बता देते हैं। देखिए जब आप कभी भी कोई ऐसी kurti बनाते हैं जिसमें collar नहीं लगेगा, मतलब कि बिना collar wali kurti जिसको हम simple kurti बोलते हैं, तो हम क्या करते हैं, हम यहाँ पर नॉर्मली शोल्डर जो रखते हैं वो रखते हैं छः इंच रखेंगे, सवा छः इंच रखेंगे या फिर साढ़े छः इंच रखेंगे, ठीक है। तो मान लेते हैं ये हमारी kurti हमारी बिना collar wali kurti है, तो हम यहाँ पे साढ़े साढ़े छः इंच पर ऐसे निशान लगा देंगे। लेकिन अगर हम बना रहे हैं एक collar wali kurti तो उसमें आपको शोल्डर को बड़ा करना पड़ेगा, क्योंकि कितना भी छोटा साइज क्यों ना हो, कम से कम साढ़े सात इंच शोल्डर तो आपको यहाँ पे लेना ही लेना है। चाहे आपका साइज़ 32 इंच हो चाहे 33 इंच हो, तो कम से कम इसको आपको चाहे 30 इंच क्यों ना हो, आपको उसको साढ़े सात इंच शोल्डर लेना पड़ेगा collar wali kurti में। फिर इसके बाद अगर आपका साइज़ बढ़ता है, मान लेते हैं आपका साइज़ यहाँ पे 34 इंच है या 35 इंच है, 36 इंच है, तो आपको इसको यहाँ पे साढ़े सात के बजाय पौने आठ इंच, मतलब कि आठ इंच से क्वार्टर इंच कम लेना है। और अगर आपका साइज़ और ज़्यादा बढ़ता है तो आपको उसको कम से कम यहाँ पर आठ इंच ऐसे करना पड़ेगा, मतलब कि शोल्डर का साइज़ आपको बढ़ा लेना है। अब ये क्या होगा मैं आपको बता देता हूँ कि एक, एक मुँह ज़बानी कैसे कैसे करना है आपको। मान लेते हैं आपका ब्रेस्ट का जो साइज़ है वो थर्टी, थर्टी है, थर्टी टू है या थर्टी वन है या थर्टी थ्री इंच है, तो आप इस साइज़ के अंदर अपने शोल्डर का साइज़ साढ़े सात, सेवन पॉइंट हाफ इंच ऐसे कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका साइज़ थर्टी फोर है, थर्टी फाइव है, थर्टी सिक्स है या थर्टी सेवन ही मान सकते हैं, तो आप इस थर्टी सेवन ब्रेस्ट तक अपने शोल्डर का साइज़ पौने आठ इंच, मतलब कि आठ इंच से क्वार्टर इंच कम इतना कर, कर सकते हैं। यहाँ पे आठ होता है, यहाँ पे आठ पौने आठ होता है, ठीक है, पौने आठ इंच कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका साइज़ थर्टी एट इंच है, थर्टी नाइन है या फोर्टी इंच है, तो आपको अपने शोल्डर को यहाँ पे कम से कम आठ इंच ऐसे करना पड़ेगा। तो जो कि क्योंकि हमारा साइज़ काफ़ी छोटा साइज़ है तो हम यहाँ पर साढ़े सात हमने कर दिया है। आप चाहें इसको अपने हिसाब से बड़ा भी ऐसे कर सकते हैं जैसे हमने आपको बताया है, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, अब इसके बाद में अब आपको एक निशान लगाना है नीचे, जो यहाँ पे जो हम यहाँ पे छोटा निशान लगाते हैं जिससे आपकी आर्म होल की शेप आती है, वो निशान कैसे लगेगा। अब उसमें आपको क्या करना है, अब देखिए जैसे कि हमने आपको पहले काफ़ी सारी वीडियो में बताया हुआ है कि जो आपका बिना collar वाली kurti का निशान यहाँ पर होता है, हम नीचे जो निशान लगाते हैं हमेशा ऊपर से एक इंच कम लगाते हैं। लेकिन एक शोल्डर सॉरी लेकिन एक collar wali kurti के अंदर आपको नीचे का निशान एक इंच के बजाय सवा इंच पे लगाना पड़ेगा। मान लेते हैं अब जैसे कि आपका शोल्डर का साइज़ यहाँ पर साढ़े सात इंच है तो हम यहाँ पर नीचे साढ़े छः पर निशान नहीं लगाएंगे, हम यहाँ पर निशान लगाएंगे सवा छः इंच पर। ये देखिए साढ़े सात, यहाँ पे सवा छः। अब ये कैसा हुआ है आपको बता देते हैं। देखिए साढ़े सात इंच हमारा शोल्डर है, इसका जो सवा इंच इसमें माइनस करेंगे, मतलब कि सवा इंच हमारा यहाँ पे बैठता है, सवा छः इंच पे। साढ़े सात में से अगर सवा इंच अगर आप माइनस कर देंगे तो यहाँ पे आपका जो साइज़ आएगा वो सवा छः इंच आएगा, ठीक है। ये आपका सवा इंच कम है। लेकिन जो एक आपकी बिना collar वाली kurti होती है उसमें आपको हमेशा एक इंच कम करना होता है। जैसे कि मान लेते हैं अगर आपका शोल्डर साइज यहाँ पे साढ़े छः इंच है तो आप नीचे निशान लगाएंगे साढ़े पाँच इंच पर। ये निशान हम लगाएंगे एक इंच कम बिना collar वाली kurti में, और एक collar वाली kurti के अंदर आपको कम से कम सवा इंच कम, वन प्लस क्वार्टर इंच कम निशान लगाना पड़ेगा। और ये निशान आपका सभी साइज़ में होता है, चाहे आपका शोल्डर कितना भी बड़ा क्यों ना होगा। आपका शोल्डर अगर यहाँ पे साढ़े सात होगा तो यहाँ पर यहाँ पे हम निशान लगाएंगे सवा छः इंच पर। अगर आपका शोल्डर यहाँ पर पौने आठ इंच होगा तो हम नीचे निशान लगाएंगे यहाँ पे साढ़े छः इंच पर। अगर आपका शोल्डर यहाँ पर आठ इंच होगा तो हम यहाँ पर नीचे निशान लगाएंगे पौने आठ इंच। मतलब हर साइज़ में आपको सवा इंच कम लगाना है collar वाले कपड़ों में। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, इस मार्क को हम यहाँ पर ऐसे करके सीधा कर देते हैं। ये सीधा कर दिया है। अब इसके बाद में हम यहाँ पर निशान लगाएंगे अपने ब्रेस्ट का निशान। तो ब्रेस्ट निशान का तरीका बहुत सिंपल, हमने आपको पहले भी काफ़ी सारी वीडियो बताया हुआ है कि जो भी आपका साइज़ है आप यहाँ पर निशान लगा दीजिए। मान लेते हैं हमारा यहाँ पे साइज़ जो यहाँ पर साढ़े नौ इंच है तो हम यहाँ पर साढ़े नौ इंच पर ऐसे निशान लगा देंगे। हमारा कमर का जो साइज़ है यहाँ पर आठ, आठ है या सात है जो भी है, हम यहाँ पर ऐसे निशान लगा देंगे। और यहाँ पर हमारा हिप का साइज़ मान लेते हैं साढ़े नौ इंच है तो हम यहाँ पर भी ऐसे निशान लगा देंगे। अब ये निशान हम इसमें आपको क्लियरली क्यों नहीं बता रहे, हम आपको इसलिए इसकी वजह बता देते हैं। देखिए हमारा जो आज का जो पर्पस है वो सिर्फ एक शोल्डर सॉरी एक collar वाली kurti cutting करने का पर्पस है। इसलिए ये जो निशान है ये आपकी नॉर्मल kurti, ये जो भी आप कोई आप नॉर्मल kurti cutting करते हैं तो जो साइज़ आप हमेशा अपने तरीके से यूज़ करते हैं, अपने लिए यूज़ करते हैं, छाती का, कमर का, हिप का, वही सेम निशान आपको यहाँ पर लगाना है। फिर चाहे आपका साइज़ क्यों कुछ भी हो। हमने निशान लगाया यहाँ पर अपने हिसाब से, आप निशान लगाइए अपने हिसाब से। अब यहाँ पर इन मार्कों को भी ऐसे करके मिला देते हैं, इस मार्क को भी, इस मार्क को भी, और जो भी हमारा पल्लू का साइज़ है हम यहाँ पर निशान लगाएंगे अपने हिसाब से, आपको निशान लगाना है अपने हिसाब से। हम इसको भी ऐसे करके सीधा कर देते हैं, ऐसे निशान लगा दिया है। अब इसके बाद में अब बारी आती है ऊपर की। अब ऊपर यहाँ पे आपका निशान लग गया आपका शोल्डर का, आपके आर्म होल वगैरह का। तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसमें आपको ऊपर की तरफ यहाँ पे आप कम से कम हाफ इंच का ऐसे ये डाउन लगा देना है। और जहाँ पर ये आपकी शेप है यहाँ पे आपको इस तरीके से एक सुंदर सी शेप आपको यहाँ पे ऐसे दे देनी है। ये आपका आर्म होल हो गया। अब मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे हमने जो ये तिरछा निशान लगाया था, ऊपर हमने साढ़े सात और नीचे यहाँ पे हमने इसमें सवा छः इंच क्यों लिया है, क्योंकि अक्सर हमारे पास इस तरह के कमेंट आते हैं कि सर हम यहाँ पर हमेशा ये निशान अंदर की तरफ क्यों लगाते हैं, इसको हम यहाँ पर सीधा क्यों नहीं लगाते। तो इसकी वजह यह है कि जब हम यहाँ पर ऐसे तिरछा करके, मतलब कि इस निशान को थोड़ा बाहर, इस निशान को थोड़ा अंदर इसलिए लगाते हैं ताकि आपकी आर्म होल की जो शेप है वो एक अच्छी शेप आए और परफेक्टली आपके हाथ पे यहाँ पे ये शेप आपके अच्छे जम जाए। अगर ये शेप अगर आप नहीं देंगे तो यहाँ पे आपके अक्सर झोल वगैरह रहेंगे और आपको पहनने में प्रॉब्लम होगी। तो यहाँ पे आके हमारी जो मार्किंग है collar wali kurti को पूरी हो गई है। अब हम इसकी कटिंग करते हैं। अब आपको सबसे पहले आपको अपने ऊपर वाले पीस को कटिंग करना है, मतलब कि आपको फ्रंट वाले पीस को कटिंग करना है, बैक वाले पीस को बाद में कटिंग करेंगे। पहले इस पीस को कटिंग कर देते हैं मार्क के अकॉर्डिंग। देखिए इसके हमने कटिंग कर दिया। अब कटिंग करने के बाद अब बारी आती है बैक पार्ट की। हमने बैक पार्ट की कटिंग अभी तक नहीं की है। बैक पार्ट की कटिंग हमेशा हम फ्रंट पीस के बाद बाद कटिंग करते हैं। ऐसा क्यों है वो भी हम आपको बता देते हैं, क्योंकि collar वाले कपड़ों में हमेशा फ्रंट और बैक पार्ट में हमेशा फ़र्क होता है। बैक पार्ट आपका हमेशा आगे वाले पीस से थोड़ा लंबा रहेगा, तो इसलिए हम इसको कटिंग नहीं किया था। अब जितना भी ये आपका पीस है इसको हम यहाँ पीछे वाले पार्ट को कम से कम आधा या पौने इंच ऐसे लंबाई में हम ज़्यादा रखेंगे। ये जो हम यहाँ पे ज़्यादा रखते हैं हमेशा बड़े साइज़ में या फिर collar वाले कपड़े में रखते हैं। अक्सर हमने बिना collar वाले कपड़ों में भी इस साइज़ को आपको लंबा करके दिखाया है। वो इसलिए होता है क्योंकि हम वो बड़ा साइज़ होता है। हमने आपको बताया था काफ़ी सारी वीडियोज़ में कि अगर आपका साइज़ थर्टी फाइव ब्रेस्ट से ऊपर है तो आपको हमेशा बैक पार्ट को हमेशा आधे इंच लंबा रखना पड़ता है। वो हम तरीका हमने आपको बताया था बिना collar वाले कपड़ों में। लेकिन अगर आपका कोई kurti आप collar वाली बना रहे हैं, फिर चाहे वो छोटा साइज़ हो फिर चाहे वो बड़ा साइज़ हो, ये पीस आपको बड़ा करना ही करना पड़ेगा, चाहे वो कोई भी साइज़ क्यों ना हो। तो इसका यहाँ पर हमने कम से कम पौने इंच ऐसे लंबाई में ज़्यादा रख लिया है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। ये कटिंग की, आप अब इसकी बैक आर्म होल की कटिंग करेंगे इस प्रकार से। देखिए ये इसके हमने यहाँ पे ऐसे कटिंग कर दी है। ये हमारा शोल्डर, ये हमारा आर्म होल इस प्रकार से कटिंग हो गया है। आपको भी आपका साइज चाहे जो भी हो, आपको भी इसी प्रकार से कटिंग करनी है। और इसके अलावा अगर आपको सिलाई के बारे में और ज़्यादा बारीकी से जानना है, अगर आपको फुल बेसिक stitching शुरू से सीखनी है, मेजरमेंट कैसे करते हैं, कटिंग कैसे करते हैं, सिलाई कैसे करते हैं, तो उसके लिए आप हमारी Online WhatsApp class join कर सकते हैं। हमने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में अपना व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, वहाँ पर हमें कॉन्टैक्ट कीजिए, हम आपको वहाँ से अपनी क्लास की बाकी इन्फॉर्मेशन देंगे। और हमारी क्लास को आप गूगल प्ले स्टोर हमारा जो ऐप है sajid designs, उसको डाउनलोड करके भी हमारे क्लास में ज्वाइन हो सकते हैं और हमें डायरेक्टली इस नंबर पे मैसेज करके भी क्लास में ज्वाइन हो सकते हैं। बाकी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमें मैसेज कीजिए, हम आपको बाकी इन्फॉर्मेशन अपने व्हाट्सएप पे प्रोवाइड कर देंगे।
अब ये कटिंग करने के बाद अब बराबर में जहाँ पर ये आपका मार्क है, इस बराबर में मार्क के बराबर में यहाँ पर कम से कम आपको डेढ़ इंच कपड़ा एक्स्ट्रा रखना पड़ेगा मार्जिन के लिए और इसको हम यहाँ पर ऐसे कटिंग करेंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको मोटी मोटी जानकारी दे रहे हैं कि collar wali kurti ki cuuting कैसे कर सकते हैं। इसके अलावा ज़्यादा बारीक जानकारी के लिए आप हमारी क्लास में ज्वाइन होइएगा। हमने आपको नीचे व्हाट्सएप पे अपना सॉरी हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप नंबर आप, अपना दिया हुआ है, वहाँ पे जाइए और हमसे बाकी इन्फॉर्मेशन लीजिए और हमारी क्लास में ज्वाइन हो जाइए। तो देखिए दोस्तों, ये हमने प्रॉपरली कटिंग ऐसे कर दी है और बाकी बचे हुए कपड़े से हम अपनी नॉर्मली अपनी स्लीव्स कटिंग कर देंगे। ये हमारा kurti का फ्रंट पार्ट है और ये हमारा बैक पार्ट है। अब ये हमारी कटिंग पूरी हो गई है। अब इसके बाद में आपको इसकी सिलाई सीखनी है तो सिलाई के लिए आप हमारा नेक्स्ट वीडियो वीडियो देखिए जो कि कल आने वाला है। अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम इसमें क्या बनाने वाले हैं वो हम आपको अभी बता देते हैं। हम अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसमें जब इसकी सिलाई करेंगे तो सिलाई में हम यहाँ पर बनाएंगे अपना एक तावीज़ वाला नेक, जिसको हम तावीज़ वाला नेक या फिर जिसको हम जेंट्स collar नेक या फिर जिसको हम एक कुर्ता पट्टी नेक बोलते हैं, वो हम यहाँ पर इसे बनाने वाले हैं। यहाँ पर हम अपना हल्ला कटिंग करेंगे, यहाँ पर अपना कुर्ता पट्टी बनाएंगे और यहाँ पर अपना नेक बनाएंगे। और साथ ही साथ हम अपने नेक के अंदर एक बहुत ही सुंदर सा फ्रिल का यूज़ करके एक बहुत सुंदर सा आपको डिज़ाइन बनाना भी दिखाएंगे। उसके लिए आपको हमारा नेक्स्ट वीडियो देखना पड़ेगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए bye, thank you, take care. और अगर आपको हमारी व्हाट्सएप क्लास में ज्वाइन होना है, अगर आपको हमारी Online Stitching Class join करनी है तो नीचे हमने आपको अपना एक व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, वहाँ पे हमें मैसेज कीजिए और बाकी जानकारी लेके हमारे व्हाट्सएप क्लास में आप ज्वाइन भी हो सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you and take care.